इसमें जो है वो प्राइजेस का भी डिफरेंस है और सेकंड नंबर पे इसके अंदर आपको क्वालिटीज़ का भी डिफरेंस देखने को मिलता है। बिल्कुल भी देखने पर लो नहीं लगता, लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली सबसे लो क्वालिटी है सकते हैं। और यहाँ पर एक सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है, अस्सलाम वालेकुम chefs, welcome back to another video. और आज की इस video के अंदर मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ Drum cutter को। अब ये Drum cutter की एक पूरी सीरीज जाने वाली है, क्योंकि ये जो Drum cutter है सबसे पहले तो ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है और सेकंड नंबर पे ट्रेंडिंग होने की वजह से इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा क्वालिटीज़ भी आती हैं। इसके साथ दो क्वालिटीज़ मेरे पास पड़ी हुई हैं, एक मेरे पास ये सबसे लोएस्ट क्वालिटी है और दूसरी क्वालिटी इससे थोड़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो इन दोनों को मैं अनबॉक्स तो नहीं करने वाला, इसकी वीडियो कल अपलोड होगी या फिर अभी तक आ चुकी होगी, तो आप इसकी वीडियो को भी नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हैं और ऊपर आप लिंक पर क्लिक कर कर भी देख सकते हैं, तो ऊपर आपको शो हो रहा होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम इस Drum cutter को अनबॉक्स करने वाले हैं और मैं ये बात क्लियर कर दूं कि इसमें जो है वो प्राइजेस का भी डिफरेंस है और सेकंड नंबर पे इसके अंदर आपको क्वालिटीज़ का भी डिफरेंस देखने को मिलता है। तो जिस तरह इसकी प्राइस जाती है उसी तरह इसकी क्वालिटी भी आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पर हम इसकी लो क्वालिटी को अनबॉक्स करने वाले हैं। अब बॉक्स ओपन करते साथ ही आपको इसके अंदर तीन ब्लेड्स देखने को मिलते हैं। नंबर 1 पे जो इसका ब्लेड है वो है कोर्स ब्लेड और यहाँ पर आपको एक हैंडल मिल जाता है। मैं आपको ब्लेड की क्वालिटी भी दिखा देता हूँ, इस तरह की इसकी क्वालिटी है और आपको देखने पर बिल्कुल भी ये नहीं लगेगा कि ये क्वालिटी बिल्कुल लो है। और सेकंड नंबर पर आपको एक स्लाइसर मिल जाता है, स्लाइसर की भी क्वालिटी कुछ इसी तरह की है, बिल्कुल भी देखने पर लो नहीं लगता, लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली सबसे लो क्वालिटी है और इसको भी हम साइड पर रख देते हैं। और यहाँ पर आपको पैकिंग से ही आइडिया हो रहा होगा कि इसकी क्वालिटी में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। अब यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इसका पूरा Drum cutter देखने को मिलता है। इसके अंदर भी एक ब्लेड है जिसको आप फाइन कटर कहते हैं और इसकी भी मैं आपको क्वालिटी दिखा देता हूँ कि इसकी क्वालिटी किस तरह की है। इसके अंदर आपको एक पुशर मिलता है जिसे आप पुश करके अपनी वेजिटेबल्स को कट कर सकते हैं। और यहाँ पर एक सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है जो कि आपको दूसरे ड्रम कटर्स में देखने को नहीं मिलती है, वो है इसको आप अलग भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप इसको यहाँ से पुश करके स्लाइड करके इसको अलग भी कर सकते हैं और ये बिल्कुल अलग हो जाएगा। और अगर आप इसको क्लीनिंग के लिए यूज़ करते हैं तो ये क्लीनिंग में काफ़ी ज़्यादा आपके काम आएगा। इसको मैं दोबारा से बंद कर देता हूँ। आपने अगेन इसको यहाँ पर पुश करना है और ये दोबारा से बंद हो जाएगा। और उसके बाद नीचे आपको एक ग्रिपिंग के लिए रबड़ दिया गया है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप एक नॉर्मल ग्रिपर दिया जाता है जिसे आप एक जगह पे रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इसको आप लॉक भी कर सकते हैं। अगर मैं इसको इस तरह पुश करूँगा तो ये एक जगह पर लॉक हो जाएगा, लेकिन I don't know कि ये इसकी लो क्वालिटी है, तो लो क्वालिटी होने की वजह से ये पुश नहीं हो रहा। मैं इसको ट्राई भी कर रहा हूँ। बहरहाल ये हम जब चेकआउट करेंगे और then हम देखेंगे कि इसकी क्वालिटी किस तरह की है। तो फाइनली अब मैं दोनों ब्लेड्स को चेकआउट करने वाला हूँ और देखते हैं कि इसकी क्वालिटी किस तरह की रहती है। मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूँगा, कोशिश करूँगा वीडियो जल्दी से जल्दी ख़त्म करूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम फाइन कटर को चेकआउट करने वाले हैं और यहाँ पर इसको मैं लगा देता हूँ। और यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है जो कि मुझे बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि यहाँ पर आपको एक बटन दिया गया है और बटन इसलिए यूज़ होता है कि ये लॉक हो जाए और अगर बटन को प्रेस करते हैं तो ये अनलॉक हो जाएगा। जबकि दूसरे चॉपर्स में आपको स्लाइडर दिया जाता है जिससे आप ऊपर या नीचे को प्रेस करके इसको अनलॉक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक बटन दिया जाता है। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। एज you can see, यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर पुश कर देता हूँ और मैं इसको यहाँ से लॉक कर देता हूँ। अब यहाँ पर ये बिल्कुल लॉक हो चुका है। अब जैसे ही मैं इसको पुश करूँगा तो मैं इसको अलग कर सकता हूँ, उसके अलावा मैं इसको अलग नहीं कर सकता। तो ज़रा टाइम नहीं वेस्ट करते, वेजिटेबल्स को चेकआउट करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं खीरे को चेक करने वाला हूँ और देखूँगा, मेरे पास अनफॉर्चुनेटली सेकंड प्लेट नहीं है, तो यहाँ पर मैं वेजिटेबल्स को रख देता हूँ और इसी के अंदर हम इसको टेस्ट आउट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर खीरे को करने वाला हूँ कट, और मैंने बिल्कुल भी नीचे से लॉक नहीं किया क्योंकि इसका जो लॉक है उसका बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं और बिल्कुल भी सही तरीके से ग्रिप नहीं बन रही है। तो यहाँ पर मैं इसको स्लाइस कर देता हूँ और देखते हैं के अंदर अब हम आलू चेक कर लेते हैं। अब मैं हमेशा अपनी हर वीडियो के अंदर हार्ड वेजिटेबल्स को लाजमी चेक करता हूँ क्योंकि नरम जो चीज़ें होती हैं वो तो हर जो कटर होता है वो कट कर लेता है, लेकिन पता तब चलता है जब आप हार्ड वेजिटेबल्स को कट करते हो। तो यहाँ पर मैं इसको भी चेक कर लेता हूँ। आलू हमेशा हार्ड होता है तो स्पेशली पता तब चलता है जब आप हार्ड वेजिटेबल्स को कट करते हो। सो गाइस, नॉर्मली जब मैंने पहले खीरे को चॉप किया था तो खीरे में बिल्कुल भी मुझे कोई भी परेशानी नहीं हुई थी, लेकिन जब मैंने इसके अंदर आलू रखा है तो आलू इसका बिल्कुल भी सही तरीके से चॉप नहीं हो रहा था और थोड़े से ज़्यादा पुशिंग के लिए जान लगानी पड़ रही थी। तो यहाँ पर मैं एक बार फिर से ट्राई कर लिया तो मेरे ख्याल से आलू का साइज़ थोड़ा सा बड़ा था, इस वजह से इसके अंदर मुश्किल पेश आ रही थी। सो इतना यहाँ पर मैंने आलू कर लिया और उसके बाद आगे इसकी हिम्मत नहीं पड़ी और ये कह रहा है जी नहीं, मैंने इससे ज़्यादा कट नहीं करना। अब हम गाजरों को टेस्ट कर लेते हैं। गाजरें भी थोड़ी सी हार्ड होती हैं तो इसका भी पता चल जाएगा। अब जो एक चीज़ मैंने नोट की है वो है इसका वेट। वेट काफ़ी ज़्यादा कम होने की वजह से जब मैं कोई भी वेजिटेबल को चॉप कर रहा हूँ तो ये बिल्कुल भी सही तरीके से चॉप नहीं कर रहा, कंफर्टेबिलिटी नहीं है और उसके अलावा अपनी जगह से हिल रहा है, जिसकी वजह से आपको यूज़ करने में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। अब चूँकि ये लो क्वालिटी है तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं इस पर कहूँगा। और सेकंड नंबर पे मैं एक ही बात करना चाहूँगा कि डिफरेंट वीडियोस भी आ रही हैं इसी प्रोडक्ट के रिलेटेड। 4 वीडियोस होने वाली हैं, एक ये और 3 अलग और वीडियोस आने वाली हैं जिसमें मैं इसी की क्वालिटीज़ को टेस्ट आउट करूँगा। तो उसके लिए आप चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा। और बाकी के 3 ब्लेड्स मैं आपको दिखा देता हूँ इसने बाकी के 3 ब्लेड्स को किस तरीके से कट किया है।
तो उसके बाद मैंने स्लाइसिंग ब्लेड को टेस्ट आउट किया और स्लाइसिंग ब्लेड ने काफ़ी ज़्यादा स्मूथली एक्सपीरियंस दिया। अब कहने से तो बात नहीं बनेगी, आप खुद चेक कर लें। अब जब मैं कोर्स ब्लेड को ट्राई कर रहा था तो उसके कुछ ही घंटों के बाद मैंने एक और वीडियो रिकॉर्ड की जिसमें मैंने ये साथ पड़े हुए हाई क्वालिटी को टेस्ट आउट किया तो इसकी वीडियो रिकॉर्ड की थी। इसमें जो कोर्स ब्लेड था वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रहा था, जबकि इस रिकॉर्डिंग के दौरान ये वाले चॉपर ने बिल्कुल भी सही तरीके से वर्क नहीं किया और मुझे काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी आई थी और काफ़ी ज़्यादा मैं अड़ा भी था बीच में और थोड़ी सी ज़्यादा पावर कंज्यूम हुई थी, एज you can see. मैं आपको एक ही रिकमेंडेशन दूंगा कि आप इस सीरीज़ की चारों वीडियोस को वॉच कीजिएगा। चार वीडियोस होंगी ताकि आपको एक क्लियरली आइडिया हो जाए कि इन चारों में से आपको कौन सी क्वालिटी बाय करनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने एक प्रोडक्ट बाय करनी है, पैसे स्पेंड करने हैं किसी प्रोडक्ट पे, तो आप अच्छे तरीके से सोच समझ कर करें। और मैं अपनी हर वीडियो में क्लियर कर दूंगा कि आपको कौन सी प्रोडक्ट बाय करनी चाहिए। और इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you so much.